दोस्तों, इंडियन रेलवे, भारतीय रेलवे के अंतर्गत में असिस्टेंट लोको पायलट एएलपी के विभिन्न 6000 पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से शुरू हो गई है, जिसके संबंध में पूरी जानकारी आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो में शुरू से आखिरी तक बने रहिए। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेलवे के अंतर्गत में, इंडियन रेलवे के अंतर्गत में केंद्रीय रोजगार सूचना एक दो हज़ार चौबीस यानी 2024 की ये रेलवे की पहली वैकेंसी है, जिसमें बहुत भारी संख्या में जो है सहायक लोको पायलट के, असिस्टेंट लोको पायलट के पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। तो केंद्रीय रोजगार सूचना एक 2024 के अंतर्गत में यहाँ पर एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट के 6000 पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया भी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर शुरू हो गई है। यहाँ पर विभिन्न रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जो है आरआरबी के, उनके माध्यम से यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया की जा रही है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन भी चालू हो गए हैं। तो सहायक लोको पायलट एएलपी के पदों पर भर्तियां यहां पर की जा रही हैं, जो कि असिस्टेंट लोको पायलट एएलपी का पद है। यहां पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है और ये केंद्रीय रोजगार सूचना एक 2024 है रेल मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत में भारतीय रेलवे, इंडियन रेलवे में भर्ती के लिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई है। तो यहाँ पर सहायक लोको पायलट के पद के लिए अभ्यर्थी ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। फॉर्म भरने की प्रारंभिक तिथि जो है आज ही है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है बीस एक दो हज़ार चौबीस से शुरू हो गई है। इसके लिए लिंक आज से एक्टिवेट हो गया है। अभ्यर्थी यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भर सकते हैं। साथ ही साथ में यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि दे दी गई है, जिसे अभ्यर्थी यहाँ पर देख सकते हैं। ऑनलाइन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि यहाँ पर 19 फरवरी 2024 रखी गई है। 19 फरवरी 2024 तक अभ्यर्थी इसमें ऑनलाइन फॉर्म जो है भर पाएंगे। तो जो भी अभ्यर्थी सहायक लोको पायलट के लिए शैक्षणिक योग्यताएं वगैरह रखते हैं, वो यहाँ पर आज से लेकर के 20 जनवरी 2024 से लेकर के 19 फरवरी 2024 तक, यानी एक महीने का समय यहाँ पर दिया गया है, इसमें फॉर्म जो है फिलअप कर पाएंगे, भर पाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म भरते समय अगर अभ्यर्थी कोई गलती कर लेते हैं, कोई त्रुटि कर लेते हैं, तो अपना फॉर्म में भी यहाँ पर सुधार जो है वो कर सकते हैं। उसके लिए अभ्यर्थियों को यहाँ पर 20 फरवरी से लेकर के 29 फरवरी तक का समय जो है यहाँ पर दिया गया है। इस बीच में अपने अभ्यर्थी अपना त्रुटि सुधार भी आसानी से कर पाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पर एएलपी असिस्टेंट लोको पायलट की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है और उसका ऑनलाइन फॉर्म भरने का लिंक भी एक्टिवेट हो गया है। पूरी जानकारी डिटेल से हम आपको इस वीडियो में दे रहे हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर सहायक लोको पायलट का जो पद है उसमें चयनित अभ्यर्थियों को वेतन मैट्रिक्स लेवल दो के अंतर्गत में उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये की शुरुआती वेतन होगी, प्रारंभिक वेतन होगी। और चयन के लिए यहाँ पर चिकित्सा मानक जो है ए वन होगा। ए वन के अंतर्गत में चिकित्सा मानक के अंतर्गत आपकी जाँच की जाएगी। और न्यूनतम आयु सीमा यहाँ पर अठारह वर्ष और अधिकतम आयु सीमा तीस वर्ष रखी गई है। कम से कम अठारह और अधिकतम तीस वर्ष तक यहाँ पर आवेदन पत्र जो है अभ्यर्थी भर पाएंगे, अठारह से तीस के बीच में। यहाँ पर आयु सीमा में छूट भी केंद्रीय शासन के नियमानुसार, सेंट्रल गवर्नमेंट के नियमानुसार दी जाती है अभ्यर्थियों को। आगे वीडियो में बताएंगे कितना कितना एज का छूट जो है अभ्यर्थियों को मिलेगा। यहाँ पर कुल पद जो है दोस्तों वो पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पद हैं। पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पद पर यहाँ पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी हुआ है। तो लगभग छः हज़ार के आसपास यहाँ पर पद हैं जिसमें वैकेंसियाँ आई हुई हैं। छप्पन सौ छियानवे पदों पर वैकेंसियाँ आई हुई है। हर आरआरबी में अलग अलग जो है पोस्ट हैं, कम ज़्यादा पोस्ट हैं। हर हर आरआरबी हर जोन के लिए अलग अलग पोस्ट हैं और इस जोन की जानकारी हमें इनका जो एनेक्सर बी है वहाँ पर दिया गया है। वहाँ पर डिटेल में हम उसको देखेंगे कि कौन कौन से जोन के लिए कितना कितना पोस्ट यहाँ पर आया हुआ है। दी गई है। फॉर्म भरने से पहले हमें इस विज्ञापन का डिटेल से अध्ययन करना जरूरी है। यहाँ पर बहुत सारी शर्तें वगैरह दी गई हैं ऑनलाइन आवेदन के संबंध में। पर कुछ जानकारियों को छोड़ करके अगर आप अपने विवरण में यहाँ पर चेंजेस करते हैं तो प्रत्येक बार आपको दो सौ पचास रुपये संशोधन शुल्क जमा करना होगा। इसके बाद में संशोधन शुल्क भुगतान करके आप अपने डिटेल्स में यहाँ पर सुधार कर सकते हैं। जितनी बार भी आप चेंजेस करेंगे दो सौ पचास रुपये शुल्क देना पड़ेगा। यहाँ पर संशोधन के लिए भी शुल्क जो है अभ्यर्थियों से लिया जाएगा। तो आप बड़ी सावधानी से फार्म को भरें। फार्म भरते समय कोई भी यहाँ पर मिस्टेक ना करें। यहाँ पर कितने चरणों में एग्जाम होगा और क्या-क्या यहाँ पर आवश्यक वस्तुएं हैं सभी यहाँ पर दे दी गई हैं। नकारात्मक अंकन यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग सी बी टी वन और सी बी टी दोनों में होगा। यहाँ पर एक, एक बटे तीन अंकों का यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगा। इसके अलावा कंप्यूटर आधारित एप्टीट्यूड टेस्ट सी बी ए टी में कोई भी नकारात्मक अंकन नहीं होगा, यहाँ पर दिया गया है। सी बी टी वन और C B T one, C B T two दोनों में यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी यह है कि कोई भी जानकारी कोई भी अपडेट के लिए आपको और आरआरबी रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट को ही देखना है, रेलवे बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही देखना है। इसके अलावा अन्य कोई भी नकली वेबसाइट या फिर नकल नकली जानकारी या फिर भ्रामक जानकारियों से या गलत जानकारियों से आपको बचना है। कोई भी जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही आरआरबी की या बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी को ही आप यहाँ पर प्रेफरेंस देंगे। और वहाँ के साथ यहाँ पर आपको उम्मीदवारों का नाम और पिताजी का नाम, जन्म तिथि और जो भी जानकारी है आप अपना डिटेल्स जो है आपका दसवीं के मार्कशीट में, टेंथ के मार्कशीट में जिस प्रकार से दर्ज है उसी प्रकार से आपको भरना है। इससे आपको अलग नहीं भरना है। जिस प्रकार से मैट्रिकुलेशन टेंथ में आपका जो भी डिटेल्स है उसी प्रकार से आपको एंट्री करना है, उसी प्रकार से फॉर्म आपको भरना है। तो इसके अलावा यहाँ पर C B T one, C B T two और सी बी ए टी और डी वी के लिए यहाँ पर जो भी निर्देश या फिर जो भी सूचनाएं अभ्यर्थियों को प्राप्त होंगी वो ईमेल आईडी के माध्यम से या वेबसाइट के माध्यम से या ई कॉल लेटर के माध्यम से ही आरआरबी की वेबसाइट पर आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। अन्य किसी भी माध्यम से या फिर पोस्ट ऑफिस के माध्यम से, लेटर के माध्यम से ऑफलाइन मोड में अभ्यर्थियों को कोई भी जानकारी सूचनाएं नहीं दी जाएंगी। तो आप समय समय पर इनकी आधिकारिक वेबसाइट को ही आप विजिट कर सकते हैं, सारी जानकारी आप वहां से प्राप्त कर पाएंगे। अन्य किसी माध्यम से अभ्यर्थियों को भी जानकारी यहाँ पर नहीं दी जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर एसटी और एससी उम्मीदवार के अभ्यर्थियों को निःशुल्क स्लीपर क्लास का रेलवे का यहाँ पर ट्रेन टिकट जो है, ट्रेन टिकट यात्रा की सुविधा के लिए निःशुल्क दिया जाएगा, मुफ्त में दिया जाएगा। अगर आप एसटी कैटेगरी या एससी कैटेगरी के अंतर्गत में आते हैं तो फार्म भरते समय में आप नज़दीकी रेलवे स्टेशन का चयन करें, वहाँ से लेकर के आने वाले जो एग्जाम सेंटर है वहाँ तक के लिए आपको जो है स्लीपर क्लास का टिकट जो है, ट्रेन टिकट आपको निःशुल्क में दिया जाएगा। इसके लिए आपको ट्रेन का टिकट जो है बुकिंग करते समय आपको अपने जो आरक्षण है केंद्र है वहाँ पर जहाँ टिकट बुक करवाएंगे वहाँ पर आपको कर्मचारी जो होंगे रेलवे के उन्हें यहाँ पर दिखाना होगा आपका एडमिट कार्ड, तभी आपको इसका लाभ मिल पाएगा। इसके अलावा ही दोस्तों यहाँ पर आप रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी फार्म भरने के संबंध में या फिर अन्य कोई भी जानकारी टेक्निकल नॉन टेक्निकल संबंधी कोई भी जानकारियों के लिए अगर आपको इसके पूछताछ करना है या जानकारी चाहना है तो आप इनके जो ऑफिशियल ईमेल आईडी है इस email ID R R B help at C S C dot G O V dot in पर जाकर के मेल कर सकते हैं। साथ ही साथ इनका जो फ़ोन नंबर है उस फ़ोन नंबर के माध्यम से भी आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको कार्यालयीन समय में जो भी कार्य दिवस है कार्यालयीन समय में जहाँ पर ऑफिस खुलते हैं दस बजे से लेकर के मॉर्निंग टेन ए एम से लेकर के फाइव पी एम तक आप इन्हें कॉल कर सकते हैं और जानकारी यहाँ पर टेक्निकल जो भी जानकारी है आप यहाँ से ले सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर असिस्टेंट लोको पायलट के लिए जो यहाँ पर चिकित्सा मानक ए वन दिया गया है इसके लिए कौन कौन से यहाँ पर चिकित्सा मानक होते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर इसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं कि शारीरिक रूप से अभ्यर्थी को फिट होना जरूरी है सहायक लोको पायलट के लिए, और उसका दृष्टि का जो मानक है वो दूरदृष्टि सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई सिक्स बिना फंटिंग टेस्ट के वाले चश्मे में होना जरूरी है। प्लस टू डी स्वीकार यहाँ पर नहीं होगा। निकट दृष्टि में N S N zero point six और जीरो पॉइंट सिक्स बिना चश्मे के होना जरूरी है। कलर विजन, बाइनोक्यूलर विजन और field of vision, night vision, mesopic vision आदि के टेस्ट को यहाँ पर पास करना भी जरूरी होगा, तभी आप ये ए वन का जो इनका मेडिकल है जो उसको आप पास कर पाएंगे और आगे जा पाएंगे। भारतीय रेलवे, इंडियन रेलवे के ALP असिस्टेंट लोको पायलट के इन पदों पर भर्तियों के लिए भारत के किसी भी राज्य के नागरिक यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। साथ ही साथ नेपाल के नागरिक भी या फिर भूटान के नागरिक भी या फिर तिब्बती शरणार्थी जो भी हैं वो भी यहाँ पर भारत के जो नागरिक हैं उनके साथ साथ में ये भी फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर आयु सीमा अठारह से तीस वर्ष दी गई है और आयु सीमा में छूट भी यहाँ पर किस प्रकार से दी जाएगी आप देख सकते हैं, न्यूनतम अठारह वर्ष और अधिकतम तीस वर्ष। तो यहाँ पर अठारह वर्ष जो है अभ्यर्थियों को एक जुलाई दो हज़ार चौबीस की स्थिति में, ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि अभ्यर्थियों को एक जुलाई दो हज़ार चौबीस की स्थिति में यहाँ पर अठारह वर्ष कम से कम होना चाहिए और अधिकतम तीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। न्यूनतम अठारह वर्ष एक जुलाई दो हज़ार चौबीस की स्थिति में एस सी के उम्मीदवारों को पाँच वर्ष की आयु सीमा में छूट दी जाएगी। वहीं पर ओबीसी नॉन क्रीमिलेयर के उम्मीदवारों को तीन साल की छूट जो है दी जाएगी, यानी तैंतीस वर्ष तक यहाँ पर आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके साथ ही साथ में वे अभ्यर्थी जो रेलवे में पहले से काम कर रहे हैं ग्रुप सी या ग्रुप डी के पदों पर, उनमें यहाँ पर आयु सीमा में छूट जो है जनरल और आर्थिक रूप से कमज़ोर अभ्यर्थियों के लिए चालीस वर्ष अधिकतम है और अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमिलेयर के लिए तिरालीस वर्ष अधिकतम है। एस टी एस सी अभ्यर्थियों के लिए पैंतालीस वर्ष अधिकतम है। लेकिन ये जो छूट है वो केवल यहाँ पर जो पहले में रेलवे से रेलवे में पहले से काम कर रहे हैं ग्रुप सी या ग्रुप डी के अंतर्गत में, उन्हीं कर्मचारियों के लिए यहाँ पर ये छूट जो है लागू होगी। इसके अलावा ऐसे महिला उम्मीदवार जो विधवा हैं या तलाकशुदा हैं या न्यायिक रूप से पति से अलग रहती हैं, पुनर्विवाह उन्होंने नहीं किया है, वो अगर ऐसे महिला उम्मीदवार यहाँ पर फॉर्म भरते हैं तो सामान्य और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों को पैंतीस साल की उम्र तक फॉर्म भर सकते हैं। अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी अड़तीस साल की उम्र तक यहाँ पर फॉर्म भर पाएंगे और एस टी एस सी के महिला अभ्यर्थी चालीस वर्ष की उम्र तक फॉर्म भर पाएंगे। जो यहाँ पर यहाँ पर आपको जो प्रकार बताया गया उस प्रकार के अगर अंतर्गत में आप महिला अभ्यर्थी आते हैं तो यहाँ तक फॉर्म जो है भर सकते हैं।
दोस्तों, यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए अभ्यर्थियों को एग्जाम शुल्क का भुगतान करना होगा, जो यहाँ पर विवरण उस प्रकार से दिया गया है। सभी उम्मीदवारों के लिए यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म का शुल्क जो है वो पाँच सौ रुपये है। सीबीटी में उपस्थित होने पर आपको जो चार सौ रुपये है वो बैंक शुल्क का जो चार्ज है उसको काट करके चार सौ रुपये आपको वापस कर दिया जाएगा। और सभी वर्ग के उम्मीदवारों के लिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये का जो शुल्क है वो लिया जाएगा, चार सौ रुपये आपको वापस किया जाएगा बैंक शुल्क को काट करके। उसी प्रकार से उन समस्त उम्मीदवारों के लिए जो एस टी एस सी के अंतर्गत में आते हैं या फिर ट्रांसजेंडर अभ्यर्थी हैं या फिर एक्स सर्विसमैन के अंतर्गत में आते हैं या अल्पसंख्यक के अंतर्गत में आते हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए या फिर आर्थिक रूप से वो इकोनॉमिकली बैकवर्ड है, उन अभ्यर्थियों के लिए दो सौ पचास रुपये का शुल्क भुगतान यहाँ पर लिया जाएगा, यानी कि दो सौ पचास रुपये का फार्म शुल्क जो है यहाँ पर लिया जाएगा। और यहाँ पर दो सौ पचास रुपये जो है आपको पूरा यहाँ पर वापस कर दिया जाएगा। और इसके अलावा जो पुरुष अभ्यर्थी हैं या फिर सामान्य वर्ग के जो भी अभ्यर्थी हैं उनसे पाँच सौ रुपये लिया जाएगा, चार सौ वापस किया जाएगा, सौ रुपये रखा जाएगा। और जो एस टी एस सी, भूतपूर्व सैनिक, महिला, ट्रांसजेंडर, इसमें महिला में सभी वर्ग की महिला अभ्यर्थियों को शामिल किया गया है। और भूतपूर्व सैनिक, एस टी एस सी, इनको जो है दो सौ पचास रुपये का शुल्क भुगतान करना होगा और दो सौ पचास रुपये में दो सौ पचास रुपये पूरा वापस कर दिया जाएगा अगर, अगर आप इस परीक्षा में जो है शामिल होते हैं, उपस्थित होते हैं। अगर आप उपस्थित नहीं होते हैं तो आपको जो है कोई भी शुल्क की वापसी यहाँ पर नहीं की जाएगी। आप शुल्क का भुगतान credit card, debit card, net banking के माध्यम से कर सकते हैं। इकोनॉमिकली बैकवर्ड ईबीसी के अंतर्गत में उन उम्मीदवारों को रखा गया है जिनकी वार्षिक आय, सालाना आय पचास हज़ार रुपये से कम है, उन्हें यहाँ पर इकोनॉमिकली बैकवर्ड ईबीसी के अंतर्गत में रखा गया है। दोस्तों, परीक्षा शुल्क की वापसी उन्हीं अभ्यर्थियों को होगी जो यहाँ पर सी बी टी वन में उपस्थित होंगे। सी बी टी वन में जो उपस्थित नहीं होंगे उन्हें शुल्क की भुगतान जो कर रहे होंगे उन्हें वापस नहीं होगा। साथ ही साथ में अभ्यर्थियों को फार्म भरते समय उनका सही खाता का विवरण जो है प्रस्तुत करना होगा। इसमें ध्यान दें कि केवल अपना सही सही खाता डालें, सही यहाँ पर I F S C code डालें, खाता संख्या सही डालें। अगर आप गलत जानकारी देते हैं तो आपको कोई भी शुल्क का भुगतान जो है आप जो किए रहेंगे उसे वापस नहीं किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया के संबंध में विस्तृत जानकारी दी गई है जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले चरण में आप आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म जमा करेंगे, जहाँ पर भी आपको यहाँ पर फॉर्म भरना है आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे। भर्ती प्रक्रिया के लिए प्रथम चरण में सी बी टी वन का आयोजन किया जाएगा। फिर सी बी टी वन में जो भी कैंडिडेट यहाँ पर पात्र होंगे उन्हें सी बी टी दो के लिए बुलाया जाएगा। सी बी टी दो में जो अभ्यर्थी पात्र होंगे उन्हें कंप्यूटर आधारित योग्यता परीक्षण सी बी ए टी के लिए बुलाया जाएगा। इसमें जो सी बी ए टी जो है उसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। प्रथम चरण के सी बी टी वन और सी बी टी टू में यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग रहेगा। सी बी ए टी जो है कंप्यूटर आधारित जो तीसरे चरण में जो परीक्षा होगी उसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। इसमें जो अभ्यर्थी पात्र होते हैं यानी जिनका अच्छा अंक आता है उन अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन डीवी के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद में डीवी के बाद में अभ्यर्थियों को चिकित्सा परीक्षण मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद में अभ्यर्थियों के जो है आगे की जो अभ्यर्थी की जो है जानकारी चयन के संबंध में, प्रशिक्षण के संबंध में उनको मैसेज के माध्यम से या फिर ईमेल के माध्यम से प्राप्त होगी। तो इस प्रकार से अभ्यर्थियों को इन चरणों में जो है गुजरना होगा और उनका चयन जो है किया जाएगा। यहाँ पर सी बी टी वन में किस प्रकार से आयोजन होगा वो अभ्यर्थियों को यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं। इसके बाद सी बी टी टू में किस प्रकार से यहाँ पर परीक्षाएँ आयोजित की जाएंगी वो भी यहाँ पर दिया गया है। इसका डिटेल्स आप देख पाएंगे, सारा डिटेल्स इस पी डी एफ में दिया गया है, अच्छे से आप इसको देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर सी बी टी वन के लिए, सी बी टी टू के लिए जो पाठ्यक्रम है, सिलेबस है, वो भी यहाँ पर दिया गया है। सी बी टी वन में किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे, कितना कितना समय दिया जाएगा और कितने अंकों का होगा, साथ ही साथ नेगेटिव मार्किंग कैसी होगी, यहाँ पर डिटेल से पाठ्यक्रम भी, सिलेबस भी यहाँ पर दिया गया है, इसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके आधार पर आप अपने C B T one, C B T two और इसके बाद जो है, जो है आपका कंप्यूटर आधारित परीक्षा है उसके लिए भी आप यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। और डीवी के लिए यहाँ पर कौन-कौन सा आपको डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ेगा, सारा डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। साथ ही साथ आप ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से करेंगे वो भी यहाँ पर दिया गया है। ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट को कितने साइज में रखना है, वो डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जो है भारतीय रेलवे के अंतर्गत में, इंडियन रेलवे के अंतर्गत में नोटिफिकेशन वन दो हज़ार चौबीस यानी zero one two zero two four के लिए अभी जो आरआरबी की यहाँ पर जोन है, आरआरबी की जो वेबसाइट है जो इस परीक्षा में शामिल हो रहे हैं वो यहाँ पर दिया गया है। अहमदाबाद के अंतर्गत में, अजमेर जोन के अंतर्गत बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, जम्मू, श्रीनगर, कोलकाता, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरनगर, पटना, प्रयागराज, रांची, सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी, तिरुवनंतपुरम और गोरखपुर, इन रेलवे जोन के अंतर्गत में असिस्टेंट लोको पायलट, सहायक लोको पायलट के लिए वैकेंसियाँ आई हुई हैं। तो आप अगर इसमें इच्छुक हैं फॉर्म भरने के तो आप यहाँ पर भर सकते हैं अपना फॉर्म। ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर बड़ी आसानी से आप भर पाएंगे। आइए दोस्तों आप यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर जो है सहायक लोको पायलट के लिए जो है शैक्षणिक योग्यताएं क्या क्या होनी चाहिए, क्या क्या मांगी गई हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सहायक लोको पायलट का जो पद है वो सेवन्थ पेले में जो दूसरा लेवल का पेमेंट उसको मिलेगा और उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये यहाँ पर वेतनमान की शुरुआत होगा। ए वन मेडिकल टेस्ट आपको देना पड़ेगा, हमने आपको बताया था। यहाँ पर दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए ये पद जो है उपयुक्त नहीं है। इसके लिए अभ्यर्थियों को मैट्रिकुलेशन यानी दसवीं पास होना जरूरी है। साथ ही साथ में किसी भी मान्यता प्राप्त एस सी वी टी या फिर एन सी वी टी से कोई भी जो यहाँ पर इंजीनियरिंग ट्रेड है उस ट्रेड में आपको यहाँ पर आई टी आई उत्तीर्ण होना जरूरी है, जिसमें फिटर है, आपका इलेक्ट्रीशियन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, रेडियो है, टीवी है, इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक है, मैकेनिक मोटर है, वायरमैन है, ट्रैक्टर है, आर्मेचर है, काइल वाइंडर है, मैकेनिक डीजल है, हॉट इंजन टर्नर है। इस प्रकार से यहाँ पर जो भी रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशन है, मशीनिस्ट है, तो इस प्रकार से जो भी इंजीनियरिंग ट्रेड में अभ्यर्थियों ने आईटीआई किया है और दसवीं पास है वो असिस्टेंट लोको पायलट, सहायक लोको पायलट के लिए यहाँ पर पात्र हैं। इसके अलावा अभ्यर्थी, ऐसे अभ्यर्थी जो केवल दसवीं पास हैं और इसके ऊपर जो भी ट्रेड उनमें उन्होंने अप्रेंटिसशिप भी किया है वो भी यहाँ पर पात्र हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इंजीनियरिंग या फिर नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड वाले अभ्यर्थी यहाँ पर जो भर पाएंगे, जिसमें इंजीनियरिंग ट्रेड वालों को यहाँ पर जो है मौका दिया जा रहा है। इसके अलावा अभ्यर्थी मैट्रिकुलेशन के बाद में यहाँ पर कोई भी तीन साल का डिप्लोमा उन्होंने बी या फिर इंजीनियरिंग में किया हुआ है वो भी अभ्यर्थी यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए जो है इच्छुक होंगे, जिसमें मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमो भी यहाँ पर शामिल रखे गए हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दसवीं के बाद में इन संबंधित इंजीनियरिंग ट्रेड में अभ्यर्थियों के पास में शैक्षणिक योग्यता जो है मांगी गई है। ये शैक्षणिक योग्यताएं न्यूनतम है। यहाँ पर जोनवार पदों का विवरण दिया गया है, देख सकते हैं कौन कौन से जोन के लिए कितने कितने पद जो है यहाँ पर असिस्टेंट लोको पायलट के लिए आरक्षित रखे गए हैं। तो यहाँ पर अहमदाबाद के लिए दो सौ अड़तीस पद हैं, अजमेर के लिए दो सौ अट्ठाईस, प्रयागराज के लिए यहाँ पर दो सौ इकतालीस पद हैं, बेंगलुरु के लिए यहाँ पर चार सौ तिहत्तर पद हैं, भोपाल के लिए यहाँ पर दो सौ उन्नीस प्लस पैंसठ पद अलग से हैं, भुवनेश्वर के लिए यहाँ पर दो सौ अस्सी पद हैं, बिलासपुर जोन के लिए यहाँ पर ग्यारह सौ बयानवे प्लस एक सौ चौबीस सेंट्रल रीजन के लिए हैं, चंडीगढ़ के लिए छियासठ पद हैं, चेन्नई के लिए एक सौ अड़तालीस पद हैं, गोरखपुर के लिए यहाँ पर तिरालीस पद हैं, गुवाहाटी के लिए बैसठ पोस्ट, जम्मू श्रीनगर के लिए थर्टी नाइन पोस्ट हैं और यहाँ पर कोलकाता रीजन के लिए यहाँ पर दो सौ चौवन प्लस इक्यानवे पोस्ट हैं, मालदा के लिए यहाँ पर जो है एक सौ इकसठ और छप्पन पोस्ट हैं, मुंबई के लिए यहाँ पर छब्बीस, एक सौ दस और चार सौ ग्यारह इस प्रकार से पोस्ट रखे गए हैं, अलग अलग उनका बंटवारा किया गया है। मुजफ्फरनगर के लिए अड़तीस पोस्ट है, पटना के लिए अड़तीस है, रांची के लिए एक सौ तिरपन है और सिकंदराबाद के लिए यहाँ पर जो है एक सौ निन्यानवे और पाँच सौ उनसठ पोस्ट रखे गए हैं। सिलीगुड़ी के लिए यहाँ पर सड़सठ पोस्ट हैं, तिरुवनंतपुरम के लिए सत्तर पोस्ट हैं। इस प्रकार से कुल पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पदों पर यहाँ पर वैकेंसियाँ सहायक लोको पायलट के लिए आई हुई हैं। तो आप इस प्रकार से इस विज्ञापन को पूरी जो है डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और इंडियन रेलवे के इन सहायक लोको पायलट के पदों पर भर्तियों के लिए आप जो है अपनी तैयारियां कर सकते हैं। इस पीडीएफ में C B T one, C B T two के लिए विस्तृत सिलेबस भी दिया गया है। आप इस जो है नोटिफिकेशन को हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यम में डाउनलोड कर सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए आप इसे इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही साथ आप इंडियन रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। जैसे ही आप इंडियन रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर रिक्रूटमेंट R R B dot in यहां पर इनका जो है ऑफिशियल वेबसाइट बना हुआ है रेलवे की ओर से।